स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस वीडियो को। कोफोर्ज हमारे पास में है डिस्कस करने के लिए। करंट प्राइस की बात करें तो चार हज़ार इकसठ रुपये का देखने को मिलता है। आज के दिन शेयर में शानदार तीन परसेंट के आसपास की तेज़ी हमें देखने को मिल जाती है। कंपनी के Q4 के जो नंबर्स हैं वो आउट हो चुके हैं और Q4 की परफॉर्मेंस किस तरह की रही है वो हम डिस्कस इस वीडियो में करने वाले हैं। Q4 के नंबर को डिस्कस करें उससे पहले कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड एक बार देख लेते हैं। पाँच दिन में छः परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिलती है। एक महीने में बारह परसेंट, तेरह परसेंट के आसपास की तेज़ी है। छः महीने में अगर देखें तो आठ, साढ़े आठ परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिल जाती है। एक साल की बात करें तो शेयर जो है फ्लैट ट्रेड होता हुआ हमें जो है देखने को मिल जाएगा। पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में लगभग दोगुने से ज़्यादा पैसा जो है इसने अपने इन्वेस्टर का बना के दिया है। इस बीच छः हज़ार रुपये का कंपनी का हाई भी हमें देखने को मिल जाता है। मैक्सिमम रिटर्न की बात करें तो एक सौ चार परसेंट का ही हमें देखने को मिलता है, क्योंकि 2020 की जो है कंपनी की लिस्टिंग हमें जो है देखने को मिलती है, यानी कि तीन साल में जो है इन्वेस्टर का पैसा इस शेयर ने दुगना करके दे दिया है। अब सीधे चलते हैं और Q4 के नंबर को डिस्कस करते हैं। Coforge Limited consolidated March 2023 net sales at R S two one seven zero crore up twenty four point five one percent Y on Y. कहने का मतलब ये है कि 2170 करोड़ का कंपनी ने रेवेन्यू, कंपनी की सेल्स जो है करंट क्वार्टर में हमें जो है देखने को मिलती है। कितने परसेंट की बढ़ोतरी है तो साढ़े चौबीस परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी हमें जो है बाई ऑन बाई बेसिस पे इसमें देखने को मिलती है। तो 2170 की सेल्स रही है। कंपैरिजन करें पिछले साल के नंबर से तो 1742 करोड़ की सेल्स हमें पिछले साल देखने को मिल रही थी। वहाँ से अच्छा खासा जंप जो है हमें कंपनी की सेल्स में देखने को मिल जाता है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट में जो है तगड़ा डाउनफॉल जो है हमें देखने को मिलता है। नेट प्रॉफिट जो कंपनी का रहा है एक सौ चौदह दशमलव आठ जीरो करोड़ के आसपास का रहा है। बड़ी गिरावट नेट प्रॉफिट में कंपनी के देखने को मिली है। चवालीस दशमलव सात तीन परसेंट की एक गिरावट है। कंपैरिजन करें पिछले साल के नंबर से तो 207 करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट पिछले साल हमें देखने को मिल रहा था। ई बी I T D की बात करें तो ये रहा है दो सौ अट्ठानवे करोड़ के आसपास, इसमें भी गिरावट देखने को मिली है। ग्यारह दशमलव दो परसेंट के आसपास की गिरावट है तीन सौ पैंतीस करोड़ से, जो कि पिछले साल देखने को मिल रहा था। अर्निंग पर शेयर डिक्रीज हुई है और बड़ी डिक्रीज जो है यानी कि बड़ी गिरावट अर्निंग पर शेयर में हमें देखने को मिली है। चौंतीस दशमलव एक जीरो से अट्ठारह दशमलव आठ जीरो की का जो है यहाँ पे देखने को अभी के समय में मिल रहा है, यानी कि बड़ी गिरावट जो है हमें कोफोर्ज के अर्निंग पर शेयर में देखने को मिल रही है।
अब जो है कोफोर्ज के जो नंबर हैं, हमें पता है कि फोर्टी एट परसेंट तक जो है जो नेट प्रॉफिट है वो गिर गया है, लेकिन शेयर में जो है तीन परसेंट की तेज़ी हमें देखने को मिली है। तो तेज़ी के पीछे की जो वजह रही है, यहाँ पे जो रिवेन्यू का जो फोरकास्ट था उसको जो है मतलब बीट किया है। हमें जो है ऐसा लग रहा था कि अड़तालीस परसेंट की गिरावट के बाद शेयर जो है गिरना चाहिए, लेकिन यहाँ पे जो रिवेन्यू ग्रोथ है, रिवेन्यू ग्रोथ उस तरह की रही है कि कंपनी ने जो है, अगर हम तीसरे आर्टिकल को पढ़ें तो इसमें हमें देखने को मिलेगा full year revenue crosses dollar one billion mark. तो ये जो न्यूज़ है, यानी कि जो रिवेन्यू है, रिवेन्यू ने एक बिलियन डॉलर का जो मार्क है उसको जो है क्रॉस कर लिया है। प्रॉफिट हालाँकि ड्रॉप हुआ है, लेकिन जो रिवेन्यू है, रिवेन्यू यहाँ पे जो है वन बिलियन के पार जो है पहुँच गया है। और ये जो न्यूज़ है, यानी कि जो रिवेन्यू के ऊपर जो न्यूज़ आई थी, उसके बाद जो है हमें कंपनी के शेयर में जो है तेज़ी देखने को आ, मिली है। जो प्रॉफिट जो गिरा है, यानी कि पैंतालीस से अड़तालीस परसेंट की गिरावट है नेट प्रॉफिट में, तो उस वजह से जो है हमें गिरावट देखने को मिलनी चाहिए थी, लेकिन इस न्यूज़ के बाद जो है हमें गिरावट कोफोर्ज के शेयर में देखने को नहीं मिली। उसके साथ ही कंपनी ने उन्नीस रुपये पर शेयर का डिविडेंड भी जो है अनाउंस किया है। तो जो भी शेयर होल्डर हैं वो जो है उनको कंपनी उन्नीस रुपये का डिविडेंड भी देने के बारे में अनाउंस कर चुकी है। मे भी हो सकता है शेयर में कल के दिन हमें मंदी देखने को मिले, थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल जाए, क्योंकि हमें पता है प्रॉफिट सिंक हुआ है फोर्टी एट परसेंट, जो कि छोटी मोटी बात नहीं है, काफ़ी बड़ी बात है। हालाँकि रिवेन्यू आपका कितना ही बढ़ाओ, प्रॉफिट अगर आपका डिक्रीज़ हो रहा है फोर्टी एट परसेंट तक, तो कहीं ना कहीं कंपनी के लिए दिक्कत की चीज़ ये जो है, यानी कि परेशानी का सामना कहीं ना कहीं कंपनी को करना पड़ रहा है प्रॉफिट जनरेट करने में। कैंडलस्टिक पैटर्न में शेयर के चार्ट को देखें तो हमें जो है चार्ट का मूवमेंट थोड़ा सा ऊपर की तरफ देखने को, स्लाइटली अप मूवमेंट जो है देखने को इसमें मिलेगा। चार हज़ार रुपये के ऊपर का जो है प्राइस देखने को मिल रहा है। सपोर्ट की बात करें तो पैंतीस सौ छियालीस रुपये के पास की तगड़ी सपोर्ट जो है हमें शेयर की देखने को मिल जाती है, जो कि रिसेंटली कुछ ही वीक पहले यानी कि अप्रैल के महीने में ही इस जो अप्रैल या मार्च के एंड में जो है इस सपोर्ट को जो है शेयर ने लिया था, यानी कि तगड़ी सपोर्ट जो है हमें कोफोर्ज के शेयर में पैंतीस सौ पचास रुपये के आसपास की देखने को मिल रही है। तो निवेशकों को क्या करना है, अभी एक वेट एंड वॉच की पॉलिसी जो है इस शेयर के ऊपर बना के रखनी है, एक पैनी निगाह जिसको बोलते हैं वो इस शेयर के ऊपर बना के रखनी है। कल के दिन क्या स्थिति रहती है, जो नंबर्स कंपनी के रिपोर्ट हुए हैं उन नंबर्स के बाद कैसा रिएक्शन शेयर का होता है वो जो है देखने वाली एक चीज़ होगी। हालाँकि आज के दिन तीन परसेंट की तेज़ी हमें जो है देखने को मिली है। अब कल का माहौल जो है हमें शेयर का देखना होगा। कल के दिन अगर गिरता नहीं है, गिरावट नहीं होती है कोफोर्ज के शेयर में, तो आप जो है चाहे तो फ्रेश बाइंग अगर आपने ऊपर के लेवल पे बाई किया हुआ है तो कुछ क्वांटिटी चाहे तो आप ऐड भी कर सकते हैं। टारगेट ज़्यादा बड़े नहीं होंगे, मे भी हो सकता है ये शेयर आपको यहाँ तक इस लेवल तक जो है आराम से जाता हुआ पैंतालीस सौ रुपये छियालीस सौ रुपये के लेवल तक आराम से जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो यही टारगेट लेके आप जो है इस शेयर में बाइंग अपनी करके चल सकते हैं। और अभी जो है वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपनाएं और अपनी जो भी क्वांटिटी है उसको जो है आराम के साथ होल्ड करके रख सकते हैं।